नमस्कार दोस्तों, आज हम आठवीं कक्षा की पहली इकाई का तीसरा पाठ nakhun kyo badhate hai, इस पाठ के ऊपर पूछे गए सभी प्रश्नों के उत्तर आसान भाषा में समझेंगे। इस पाठ के रचनाकार हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। दोस्तों, अब हम स्वाध्याय को शुरू करते हैं। इस पाठ का प्रश्न है, सूचना अनुसार कृतियाँ करो। इसमें है एक, प्रवाह तालिका पूर्ण करो। मनुष्य में पशु तत्व से भिन्नता दर्शाने वाली बातें। मनुष्य में संयम है, दूसरे के सुख दुख के प्रति समवेदना है, मनुष्य में श्रद्धा व तप है, मनुष्य में त्याग है। अगला प्रश्न है, प्रतीक लिखो। नाखूनों को बढ़ाना मनुष्य के पशु तत्व का प्रतीक है। मनुष्य में जंगलीपन का प्रतीक है। मनुष्य में पशुता के अवशेष हैं। मनुष्य में घृणा का प्रतीक है। नाखूनों को काटना मनुष्य की मनुष्यता की निशानी है। संयम का प्रतीक है। त्याग का प्रतीक है। तप का प्रतीक है। अगला प्रश्न है तीन, उत्तर लिखो। इसमें है एक, मनुष्य की चरितार्थता इन दो बातों में है। अ, मनुष्य की चरितार्थता प्रेम में है। आ, मैत्री और त्याग में है। दो, मनुष्य का स्वधर्म यह है। अ, अपने को संयत रखना। आ, दूसरे के मनोभाव का आदर करना मनुष्य का स्वधर्म है। तीन, मनुष्य को नाखूनों की जरूरत तब थी। अ, जब मनुष्य जंगली था। आ, मनुष्य वनमानुष जैसा था। अगला प्रश्न है भाषा बिंदु। इसमें है एक, निम्न शब्दों की लिंग पहचान कर लिखो। शब्द है आत्मा, व्यक्ति, बादल, तार, नोट, नाखून, पुस्तक, तकिया, दही। आत्मा है स्त्रीलिंगी, व्यक्ति है पुल्लिंगी, बादल पुल्लिंगी, तार पुल्लिंगी, नोट पुल्लिंगी, नाखून पुल्लिंगी, पुस्तक स्त्रीलिंगी, तकिया पुल्लिंगी, दही पुल्लिंगी। दो, अर्थ के अनुसार वाक्यों के प्रकार ढूंढकर लिखो। विधानवाचक वाक्य, कुछ लाख वर्षों पहले मनुष्य जंगली था।
आज्ञावाचक वाक्य, नाखूनों को काट दो। निषेधवाचक वाक्य, मनुष्य अब नाखून को नहीं चाहता है। संदेहवाचक वाक्य, मनुष्य की पशुता भी लुप्त हो जाएगी। प्रश्नार्थक वाक्य, मनुष्य किस ओर बढ़ रहा है? विस्मयवाचक वाक्य, मनुष्य पशु से किस बात में भिन्न है? अगला प्रश्न है, उपयोजित लेखन। किसी मौलिक मराठी विज्ञापन का हिंदी में अनुवाद करो। भाषा प्रेमी मंडल आयोजित सुंदर लिखावट कार्यशाला। आपके लेखन की गति धीमी है, अक्षर घुमावदार नहीं आते, केवल एक ही विकल्प है सुंदर हस्तलेखन कार्यशाला में प्रवेश के लिए। आज ही अपना नाम रजिस्टर करें। प्रवेश सीमित। हमारी विशेषताएं: विशेषज्ञ मार्गदर्शक, खूब लिखने का अभ्यास, अभ्यास के लिए शैक्षणिक सामग्री उपलब्ध है, अच्छी तरह से सुसज्जित वातानुकूलित प्रशिक्षण कक्षाएं। आयुगट है आठ से पंद्रह। मामूली शुल्क। कार्यक्रम का स्थान हर्षल सभागृह, सोलापुर। संपर्क के लिए मोबाइल नंबर अट्ठानवे बाईस अट्ठासी छब्बीस अड़सठ। अगला प्रश्न है, मैंने समझा। मैंने इस पाठ से यह समझा कि जिस तरह नाखून बढ़ने पर हम उसे काट देते हैं, ठीक उसी तरह यदि किसी में बुरी आदतें आ जाए तो उन्हें त्याग देना चाहिए। अगला प्रश्न है, स्वयं अध्ययन। शरीर के विभिन्न अंगों से संबंधित मुहावरों की अर्थ सहित सूची बनाओ। पीठ दिखाना, भाग जाना, मुंह मीठा करना, प्रसन्न करना, हाथ बांटना, मदद करना, पेट में चूहे कूदना, बहुत भूख लगना। इस तरह दोस्तों आज हमने nakhun kyo badhate hai इसके प्रश्न उत्तर समझे हैं। धन्यवाद दोस्तों।